हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Bihar board study point Prince sir पे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि क्लास टेंथ का एक नया सब्जेक्ट स्टार्ट हुआ है केमिस्ट्री, जिसको हम लोग हिंदी में रसायन शास्त्र बोलते हैं। और इस चैप्टर का आप लोगों ने अभी तक पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री यानी पहले चैप्टर का, जिसका नाम है रासायनिक अभिक्रियाएँ एवं समीकरण, केमिकल रिएक्शंस एंड इक्वेशन, इसका अभी तक आप लोगों ने टोटल थ्योरी पढ़ लिया है पार्ट वन, टू और थ्री में। और ये इस चैप्टर का अंतिम पार्ट है यानी पार्ट नंबर फोर, जिसमें आप लोग पढ़ने वाले हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस एंड आंसर। मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि जैसे ही चैप्टर समाप्त होगा तुरंत उसका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हर सब्जेक्ट की तरह, हर चैप्टर की तरह आपको प्रोवाइड करवाया जाएगा। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट आज का क्लास होने वाला है। हाँ, वीडियो लंबा होने वाला है क्योंकि इसमें टोटल 73 यानी कि तिहत्तर क्वेश्चन है आपके चैप्टर वन से। आप किसी भी बुक को, चाहे वो भारती भवन हो, एनसीईआरटी हो, एसएफ हो, कोई भी बुक से अगर आप पढ़ते हैं तो कोई भी पहले चैप्टर से कोई भी ऐसा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तो नहीं होगा कि आपका छूटेगा, क्योंकि इसमें जो भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लिखे गए हैं वे सभी कभी न कभी एग्ज़ाम में पूछे गए हैं और आपके बुक्स में भी दिए हुए हैं। आपकी किताब के अंदर से पीछे जो दिया रहता है अभ्यास से, उससे हर एक जगह से एक निचोड़ है, मतलब कि आपको ज़्यादा कहीं घूमना नहीं पड़ेगा। अगर ये 73 क्वेश्चन आप तैयार कर लेते हैं तो पहले चैप्टर से अगर आपके एग्ज़ाम में कोई भी ऑब्जेक्टिव आ रहा है तो आपसे छूटने वाला नहीं है। और ये जो है आप जो अभी थ्योरी पढ़े हुए हैं part one, part two, part three, उसी के बेसिस पे भी तैयार किया गया है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। उससे पहले हम कहना चाहेंगे कि अगर आप लोगों ने इसका पहले वाला वीडियो नहीं देखा है पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री, तो आप चैनल के प्लेलिस्ट में चले जाएं, वहाँ पे लिखा होगा क्लास टेंथ केमिस्ट्री, उसको ओपन करें और पार्ट वन, पार्ट टू और थ्री को पढ़ लें। तब इसको पढ़ेंगे तो बहुत ही आपको ईजी लगेगा। और साथ ही साथ अपने दोस्तों में इसे प्लीज़ शेयर करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, इससे मनोबल बढ़ता है और अच्छे अच्छे वीडियो लाने का मन करता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन। जैसे कि देखिए आप लोग क्या कीजिएगा कि आप लोगों ने थ्योरी तो पढ़ा है, तो थ्योरी के आधार पर इसमें सवाल है, तो आप लोग भी दिमाग लगाइएगा कि इसमें से ऑप्शन कैसे ठीक, कौन सा ठीक होगा। वैसे आंसर तो हम बताएंगे, पूरा समझाएंगे कैसे क्या होगा।
इसमें देखिए एकदम आप लोग का जो बोर्ड में एग्जाम पूछता है ना, मतलब जिस तरह क्वेश्चन देगा, चार ऑप्शन देगा, तो उस टाइप से अब आप लोगों को, जैसे कि मैं भी क्या करता था पहले कि क्वेश्चन और उसका आंसर लिख देता था, नहीं, आपसे जो भी ऑब्जेक्टिव आपको प्रोवाइड करवाया जाएगा, चाहे किसी भी सब्जेक्ट से किसी भी चैप्टर से, तो आपको इसी टाइप का दिया जाएगा, एकदम बोर्ड मॉडल टाइप का, कि मतलब क्वेश्चन है उसका चार ऑप्शन है और फिर आपको आंसर बताया जाएगा। ऐसा ही एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। तो हमारा जो सवाल है वो है पहला, आप लोग देख सकते हैं लिखा है कि Z N C U S O four, फिर तीर के निशान Z N S O four C U, ऊपर दी गई रासायनिक अभिक्रिया किस प्रकार की है। मतलब जैसा कि आप लोग पढ़े हैं पार्ट टू में कि रासायनिक अभिक्रिया सात प्रकार के होते हैं, ठीक है, और यहाँ पे चार रासायनिक अभिक्रिया दिए गए हैं ऑप्शन में आपके। तो आपको बताना है कि ऊपर जो ये रिएक्शन हो रहा है ये कौन सा रिएक्शन है, कौन सा अभिक्रिया में ऐसा रिएक्शन होता है। कि यहाँ पे अब ध्यान से आप लोग देखिएगा कि जेड एन, तो जेड एन मतलब हो गया जिंक, ठीक है, और सी यू मतलब होता है कॉपर, एस ओ फोर मतलब होता है सल्फेट, यानी कॉपर सल्फेट। तो जिंक और कॉपर सल्फेट आपस में मिलकर जिंक सल्फेट और कॉपर अलग हो जा रहा है। मतलब ध्यान से आप देखेंगे तो ये जो कॉपर है यहाँ से हट गया और इसके जगह पे आ गया जिंक, ठीक है, तो जिंक आ गया और कॉपर जो है वो साइड में चला गया, तो जिंक सल्फेट एक साथ हो गया और कॉपर अलग हो गया। तो आप लोगों ने पढ़ा है कि जब कोई भी तत्व किसी दूसरे तत्व को विस्थापित करके, मतलब वहां से हटा करके स्वयं उस जगह को धारण कर लेता है, तो वो अभिक्रिया विस्थापन अभिक्रिया कहलाती है। कौन सी अभिक्रिया कहलाती है? विस्थापन अभिक्रिया कहलाती है। तो यहाँ पे हमारा पहला ऑप्शन है संयोजन अभिक्रिया, दूसरा है विस्थापन, तीसरा द्विविस्थापन और चौथा है वियोजन। तो आप ऑप्शन में टिक कौन सा करेंगे, तो वो होगा आपका विस्थापन अभिक्रिया। ये वाला बी नंबर ऑप्शन जो है आपका सही है। समझ में आ रहा है बात? मतलब इस जेडन ने क्या किया कि सी यू एस ओ फोर में से इस सी यू को हटा दिया और खुद ये जेडन यहाँ पे आ गया और इसको क्या किया, यहाँ पे बगल में भेज दिया, हटा दिया, यानी विस्थापित कर दिया। तो एक ही तत्व को विस्थापित न किया है, तो ये होगा विस्थापन अभिक्रिया। लेकिन आप लोग को यही बताया गया द्विविस्थापन में कि अदला बदली करके, मतलब कि पहले वाले का दूसरे में चला जाए और दूसरे वाले का पहले वाले में आ जाए, तो वो द्विविस्थापन अभिक्रिया होता है। तो यहाँ पे द्विविस्थापन नहीं बल्कि विस्थापन अभिक्रिया होगा। तो हमारा बी नंबर जो ऑप्शन है वो सही है। तो यहाँ पे आंसर आपका देख सकते हैं बी। उत्तर क्या है? बी, विस्थापन अभिक्रिया। तो इसको आप नोट कर सकते हैं। चलिए अब इसका दो नंबर क्वेश्चन हम लोग समझते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, कि जब मैग्नीशियम के फीते को जलाया जाता है, आप लोगों ने इस टाइप के भी क्वेश्चन पार्ट थ्री में या पार्ट टू में, पार्ट थ्री में ही है कि मैग्नीशियम के फीते को जलाया जाता है तो उत्पन्न आग की जो लौ होती है, लौ समझते हैं आप लोग, जैसे कि लैंप जलाया जाता है या लालटेन या दिया जो भी जलाया जाता है तो जो जलता है उसी को लौ बोलते हैं, ऊपर जो आग दिखाई देता है उसको लौ बोलते हैं। तो पूछ रहा है कि वो जो लौ होता है वो किस रंग का होता है, तो पहला ऑप्शन हमारा पीला, दूसरा नीला, तीसरा चमकीला उजला, मतलब उजला होगा भी चमकीला भी होगा, और चौथा है लाल। तो इसको आप याद कर लेंगे, जब मैग्नीशियम का फीता जलता है तो चमकीला और उजला होता है, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा सही होगा इसमें से, याद रख लेंगे एकदम। मैग्नीशियम के फीते को जलाया जाता है तो चमकीला उजला होता है। तीसरा प्रश्न है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सा बुझा हुआ चूना है। देखिए पहला दिया है ऑप्शन में सी ए ओ, तो सी ए ओ का अर्थ होता है कैल्शियम ऑक्साइड। इसको बुझा हुआ चूना नहीं कहते हैं बल्कि इसको कली चूना कहते हैं, मतलब कच्चा चूना। बुझा हुआ चूना आप समझ रहे हैं, मतलब कहने का अर्थ है आप लोगों ने देखा होगा चूना जो लोग खैनी उनी खाने में यूज करते हैं तो वो बुझा हुआ चूना होता है, यानी कि कली चूना होता है जो आप दुकान से खरीद के लाते हैं तो वो कली चूना है, कच्चा चूना है। लेकिन जैसे ही आप उसे पानी में मिला देते हैं, देखिएगा चूना बहुत तेज़ी से मतलब वो खौलना शुरू हो जाता है, लगभग उसका टेम्परेचर तीन हज़ार डिग्री सेल्सियस होता है। तो वो खौल करके और कुछ वक्त के बाद शांत होता है। तो जब वो बुझ जाता है तब उसको हम लोग कहते हैं बुझा हुआ चूना, और उसका सूत्र होता है C A O H two, C A O H two जिसको हम लोग कहते हैं calcium hydra oxide, calcium hydra oxide बोलते हैं उसको। तो पहला तो हमारा हो गया ये कली चूना, तो ये तो होगा नहीं। दूसरा है हमारा कैल्शियम हाइड्रा ऑक्साइड, ये हमारा ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। और ये तीसरा है कैल्शियम कार्बोनेट, तो कैल्शियम कार्बोनेट का अर्थ होता है संगमरमर का सूत्र है ये। कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि संगमरमर का सूत्र क्या होता है, तो याद कर लीजिएगा कैल्शियम कार्बोनेट। और सी ए मतलब होता है कैल्शियम, तो इसमें हमारा जो बी नंबर ऑप्शन है वो क्या है, सही है। तो आप लोग सी ए ओ एच टू लिख लेंगे इसका। चलिए क्वेश्चन नंबर चार पर चलते हैं हम लोग। चार नंबर क्वेश्चन है कि एक जांच परख नली में लिए गए विलयन में एक लोहे की कील को डुबाया गया। मतलब कि एक परख नली है और एक विलयन है उसमें, मतलब कोई भी विलयन हो सकता है।
उसमें क्या किया गया कि, कि लोहे की कील को, मतलब कि लोहा की कील समझते हैं, कांटी, कांटी को डुबा दिया गया। आधे घंटे के बाद यह देखा गया कि विलयन का जो रंग है वो परिवर्तित हो चुका है, मतलब विलयन का जो रंग है वो बदल गया है। परिवर्तित मतलब क्या होता है, बदल जाना। उस जांच परखनली में विलयन इन चारों में से कौन है? आखिर पहले से उस विलयन में कौन सा ये चारों में से पदार्थ था कि लोहा के डालने के बाद से उसका कलर ही चेंज हो गया, समझ रहे हैं? तो उसमें जो हमारा ऑप्शन नंबर सही होगा वो होगा बी, कॉपर सल्फेट। आखिर कैसे, तो चलिए इसको समझते हैं। जैसा कि आप लोग विस्थापन अभिक्रिया में पढ़े हैं कि कोई भी अभिक्रियाशील तत्व जो ज़्यादा अभिक्रियाशील होगा वो अपने से कम अभिक्रियाशील तत्व को हटा के रिएक्शन कर कर मतलब उसको अलग कर देता है और खुद रिएक्शन कर लेता है उसके, उससे जुड़े हुए तत्व या यौगिक से। तो यहाँ पे क्या है कि आपने लोहा डाला, ठीक है, एफ ई, इसका एग्जाम्पल भी मैंने दिया है पार्ट, पार्ट टू में, आप लोग देख सकते हैं वो, विस्थापन अभिक्रिया में। तो एफ ई और इसमें पहले से है कॉपर सल्फेट, तो ये एफ ई जो है कॉपर को हटा देगा और खुद चला जाएगा सल्फेट के साथ, F E S O four और कॉपर को साइड कर देगा। अब पहले था वो कॉपर सल्फेट तो मान लीजिए किसी कलर का होगा, लेकिन बाद में वो लोहा के डालने के बाद वो हो गया फेरस सल्फेट, तो कलर तो बदलेगा ही। तो उसमें ऑलरेडी पहले से कॉपर सल्फेट था और लोहा के डालने के बाद रिएक्शन हुआ तो वो बन गया फेरस सल्फेट, जिसके चलते उसका कलर क्या हो गया, बदल गया। क्योंकि ऑलरेडी पहले से इसमें कह रहा है तीसरा ऑप्शन फेरस सल्फेट, तो लोहा लोहा का थोड़े हटा सकता है, लोहा एल्युमिनियम को भी नहीं हटा सकता है, लोहा जिंक को भी नहीं हटा सकता है, लोहा केवल हटा सकता है तो कॉपर को। किसको हटा सकता है, कॉपर को। इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है वो सही है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच पर। आप देख लीजिए यहाँ पे अभी आप लोगों को समझाए थे कि जब अदला बदली की अभिक्रिया हो तो उसको हम लोग द्विविस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। तो इसमें भी आप लोग देख लीजिए अदला बदली हुआ है। N A two S O four यानी सोडियम बाई सल्फेट और बेरियम क्लोराइड, फिर इधर है बेरियम सल्फेट और इधर है सोडियम क्लोराइड। मतलब पहले वाले का देखिए एन ए दूसरे वाले के सी एल से मिल गया है, एन ए सी एल, ठीक है, और पहले दूसरे वाले का बेरियम पहले वाले के सल्फेट से मिल गया है, बेरियम सल्फेट, यानी अदला बदली ऐसे और ऐसे वाला अभिक्रिया हुआ है। तो आपको बताया है ना कि यह अभिक्रिया क्या होता है, द्विविस्थापन अभिक्रिया होता है। इसलिए इसमें हमारा ऑप्शन नंबर जो सी है वो सही होगा, द्विविस्थापन अभिक्रिया। ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में आपके पूछे जाते हैं, ऐसा कुछ नहीं कि अलग। और आप लोग थ्योरी से अगर अच्छे से पढ़े होंगे ना, तो थ्योरी अच्छे से पढ़े होंगे तब तो आराम से इसको बना लेंगे। हाँ, part one part two three नहीं पढ़ेंगे तो समस्या हो जाएगी, ये नहीं समझ में आएगा कि हम क्या बता रहे हैं। इसलिए अगर आप नहीं देखें तो प्लीज अच्छे से उसको पहले समझिए, तब इसको बनाइए, तब समझ में आएगा। प्रश्न नंबर छः है कि साग सब्जियों का विघटित होकर कंपोस्ट बनना किस अभिक्रिया का उदाहरण है? साग सब्जी समझते हैं, घर में जो सब्जी होता है जो हम लोग खाते हैं, तो विघटित होकर, विघटित मतलब वो टूटता है, सड़ सड़ गल कर जब वो टूटता है और कंपोस्ट बनता है। कंपोस्ट मतलब होता है खाद, क्योंकि आप लोगों को पता है कि किसी भी साग सब्जी का छिलका उलका फेंक दिया जाए तो कुछ दिनों के बाद सड़ कर वो खाद बन जाता है। तो किस प्रकार का उदाहरण है? पहला ऑप्शन है ऊष्माशोषी। तो ऊष्माशोषी अभिक्रिया किसे कहते हैं? कि वह अभिक्रिया जिसके पश्चात जिसमें ऊष्मा का शोषण होता है, मतलब जो ऊष्मा को खींचता है। दूसरा है ऊष्माक्षेपी, जो अपने आप से ऊष्मा निकालता है, ऊष्मा बाहर निकालता है। तीसरा है उभयगामी। उभयगामी अभिक्रिया का अर्थ हुआ द्विविस्थापन अभिक्रिया। आप लोगों को ये बताएँ कि द्विविस्थापन अभिक्रिया को उभयगामी अभिक्रिया भी कहा जाता है। तीस और ये आपका है प्रतिस्थापन। प्रतिस्थापन का एक दूसरा नाम होता है विस्थापन। तो याद रखिएगा, विस्थापन को ही कहते हैं प्रतिस्थापन और द्विविस्थापन को कहते हैं उभयगामी। तो ये दो नाम है, इसको याद रखिएगा आप लोग। तो यहाँ पे आपको द्विविस्थापन अभिक्रिया या विस्थापन अभिक्रिया तो मतलब दिख ही नहीं रहा है कहीं पे भी, कहाँ पे कोई रिएक्शन हो रहा है कि आपको दिख रहा है। तो या तो इसमें से ए नंबर सही होगा या बी नंबर सही होगा, या तो ऊष्माशोषी या तो ऊष्माक्षेपी। अब ऊष्माशोषी यानी कि जो अपने से ऊष्मा को खींचे अपने अंदर, और ऊष्माक्षेपी जो ऊष्मा को बाहर निकाले। तो साग सब्जी जब सड़ेगा तो ऐसा थोड़ा है कि प्रकाश को अपने अंदर खींच के वो रख लेता है, कोई रिएक्शन करता है, नहीं, वो अपने अंदर से ऊष्मा को बाहर निकालता है। सड़ने के दौरान वो अपने अंदर से ऊष्मा को बाहर निकालता है। तो इसमें जो आपका ऑप्शन होगा वो ऑप्शन नंबर बी सही होगा, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। तो यहाँ पे हम टिक लगा देंगे बी नंबर ऑप्शन पे, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर सात को समझते हैं। सात नंबर क्वेश्चन है, उपचयन वह प्रक्रिया है जिसमें, देखिए आपको क्वेश्चन में बताया गया है उपचयन और अपचयन, दो क्वेश्चन आप लोगों को मिला था पार्ट थ्री में। तो उपचयन का अर्थ होता है कि जब कोई भी रिएक्शन ऑक्सीजन के साथ हो, ओ के साथ हो, तो वो उपचयन अभिक्रिया कहलाती है। और एक होता है अपचयन, ठीक इसका उल्टा, कि जिसमें रिएक्शन जो हो वो हाइड्रोजन के साथ हो, ऑक्सीजन के साथ ना हो, हाइड्रोजन के साथ हो। तो उपचयन कौन सी प्रक्रिया है? तो पहला है ऑक्सीजन का योग, मतलब जिसके साथ ऑक्सीजन का योग होता है, तो ये तो बिल्कुल सही है। दूसरा है हाइड्रोजन का वियोग, वियोग मतलब होता है हाइड्रोजन का बाहर निकलना। तो अब बात को याद रखिएगा कि उपचयन अभिक्रिया में ऑक्सीजन का योग तो होता है, साथ ही साथ उससे हाइड्रोजन अगर होता है तो हाइड्रोजन को बाहर निकाल दिया जाता है, और हाइड्रोजन के साथ जो होता है वो इलेक्ट्रॉन होता है। तो इलेक्-, तीसरा है ऑप्शन इलेक्ट्रॉन का त्याग।
तो उपचयन अभिक्रिया में ऑक्सीजन से योग होता है, हाइड्रोजन का वियोग भी होता है, उससे वो बाहर निकल जाता है, और इलेक्ट्रॉन भी उससे बाहर निकल जाता है। इन तीनों का तीनों सही है, तो जिसके कारण इसमें हम ऑप्शन नंबर डी मतलब सही करेंगे, सभी, इनमें से सभी। कभी सभी लिख देगा या ऐसे भी लिखता है इनमें से सभी, तो आपको जो टिक करना है इनमें से सभी करना है। हाँ, अगर ये हाइड्रोजन का वियोग इलेक्ट्रॉन का त्याग न देके कोई और ऑप्शन दिया होता तो यहाँ पे आप टिक करते ऑक्सीजन का योग, क्योंकि ऑक्सीजन का योग मेन होता है उपचयन में और अपचयन में हाइड्रोजन का योग होता है। समझ गए बात को? तो नोट कर लीजिए इसको। क्वेश्चन नंबर हमारा आठ है कि जब सोडियम हाइड्रोक्साइड जिंक से अभिक्रिया करता है तो कौन से उत्पाद बनाता है। उत्पाद के बारे में तो आप लोगों ने पढ़ा है पार्ट वन में, अभिकर्मक और उत्पाद। कि अभि अभिकर्मक का अर्थ होता है कि कोई भी रासायनिक अभिक्रिया में जो भी तत्व या मतलब अभिक्रिया करते हैं तो उसे अभिकारक या अभिकर्मक या रिएक्टेंट बोला जाता है। और अभिक्रिया के बाद जो नया पदार्थ बनता है उसको हम लोग उत्पाद या प्रतिफल या प्रोडक्ट बोलते हैं। तो यहाँ पे सवाल हो रहा है कि सोडियम हाइड्रोक्साइड का सूत्र होता है N A O H, N A O H होता है सूत्र सोडियम हाइड्रोक्साइड का, वो जिंक से अभिक्रिया करता है, ठीक है ना। तो जिंक से मतलब जेड एन से अभिक्रिया करता है। तो इन चारों में से कौन सा है ऐसा पदार्थ जिसका वो निर्माण करता है? तो चलिए आपको हम रिएक्शन करके दिखाते हैं कि कैसे वो रिएक्शन होता है। सबसे पहले कि आपको सोडियम हाइड्रोक्साइड जिंक से अभिक्रिया करता है, ठीक है। तो सोडियम हाइड्रोक्साइड का सूत्र आपका होता है N A O H plus, ये रिएक्शन है जिंक से, यानी कि जेड एन से रिएक्शन है। तो जेड एन से जब ये रिएक्शन करेगा तो क्या बनाएगा? तो वही होता है कि आपका ये एन ए जो है वो जेड एन के साथ जुड़ जाएगा। किसके साथ? जेड एन के साथ जुड़ जाएगा। तो आपका हो जाएगा एन ए जेड एन, ठीक है। अब बच गया ओ एच। देखिए ओ एच सोडियम हाइड्रोक्साइड ऐसे लिखा जाता है ओ एच टू, मतलब दो ठो ऑक्सीजन और दो ठो हाइड्रोजन। तो हम दो ठो ऑक्सीजन रखेंगे, अलग अलग कर देंगे और हाइड्रोजन को अलग कर देंगे। तो इस तरह क्या होगा, N A Z N O two plus H two. तो हमारा जो बी नंबर इसमें ऑप्शन होगा वो सही होगा कि सोडियम जिंक ऑक्साइड और प्लस एच टू यानी कि हाइड्रोजन अलग हो जाएगा। तो इसमें आप बी नंबर जो ऑप्शन है वो आप क्लिक कर सकते हैं। Sorry D number N A two Z N O two और एच टू। अब आइए क्वेश्चन नंबर नौ को समझते हैं कि सी यू ओ यानी कॉपर ऑक्साइड और प्लस एच टू यानी हाइड्रोजन। तो कोई भी अभिक्रिया अगर हाइड्रोजन के साथ होती है तो किस प्रकार का अभिक्रिया होगा, अभी बताए थे, तो वो होता है अपचयन अभिक्रिया। कौन अभिक्रिया होता है? अपचयन। जब ऑक्सीजन से योग होगा तो उपचयन और हाइड्रोजन से योग होगा तो अपचयन, ठीक है। तो यहाँ पे वही है कि सी यू ओ एच टू यानी एच से अभिक्रिया हो रहा है और C U H two O बना रहा है, तो ये जो आपका होगा ऑप्शन नंबर बी यानी अपचयन अभिक्रिया जो है उसमें सही होगा, तो आप बी नंबर ऑप्शन सही कर लेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर दस, क्वेश्चन नंबर दस है, नीचे दी गई अभिक्रिया में कौन सा कथन सही है। इसमें से आपको बताना है कि कौन सा कथन सही है। तो नीचे दी गई अभिक्रिया में जो जैसे अभिक्रिया है सी यू और ओ यानी ऑक्सीजन के साथ संयोग हो रहा है, अभिक्रिया हो रहा है। तो अभी बताया ना कि ऑक्सीजन के साथ होगा तो उसको उपचयन अभिक्रिया कहेंगे और हाइड्रोजन के साथ हुआ है तो अपचयन अभिक्रिया कहेंगे। तो यहाँ पे तो उपचयन होगा, तो चलिए ऑप्शन में उपचयन खोजते हैं। तो पहला ऑप्शन है कॉपर का ऑक्सीकरण, दूसरा है कॉपर का अवकरण, तीसरा है कॉपर का नाइट्रेशन, चौथा है ए और बी। अरे उपचयन तो इसमें दिया ही नहीं है, तब आप क्या करेंगे? तो आपकी एक बात हम बता देना चाहते हैं कि ऑक्सीकरण को ही उपचयन कहते हैं। ऑक्सीकरण का दूसरा नाम उपचयन होता है और अवकरण का दूसरा नाम अपचयन होता है। तो इसको भी आप लोग याद कर लेंगे। देखिए आपके थ्योरी में सब चीज़ नहीं मिलता है, कुछ इसमें भी आपको एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा चीज़ मिल जाएगा। जैसे कि मान लीजिए आपने जाना कि द्विविस्थापन अभिक्रिया को उभयगामी स्थापन कहते हैं, विस्थापन अभिक्रिया को प्रतिस्थापन अभिक्रिया भी कहते हैं। और उसी तरह आपने जाना कि उपचयन को ऑक्सीकरण कहते हैं और अपचयन को अवकरण कहते हैं। इसके सब कुछ समझना आपको जरूरी है। कितना लोग है जब जल्दी जल्दी उसमें उतार रहे हैं कि बड़ा लंबा वीडियो है, चलो जल्दी उतार ले, उतार लेने से कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, समझना पड़ेगा इसको। तो ऑक्सीकरण हो गया उपचयन और अवकरण हो गया अपचयन। तो इसमें ऑप्शन नंबर जो आपका ए है वो सही है, कॉपर का ऑक्सीकरण हो रहा है। किसका ऑक्सीकरण हो रहा है? कॉपर का। ए नंबर जो आपका ऑप्शन है वो सही है। ग्यारह नंबर हमारा क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा उत्पाद लेड नाइट्रेट को गर्म करने पर प्राप्त होता है। देखिए लेड नाइट्रेट का सूत्र होता है P B N O three. P B मतलब होता है लेड, लेड मतलब होता है सीसा, कांच, समझते हैं ना, सीसा या कांच। तो पी बी, बड़ा पी और छोटा बी, पी बी सूत्र होता है। और नाइट्रेट का होता है एन ओ थ्री, यानी P B N O three lead nitrate का सूत्र होता है। तो लेड नाइट्रेट को जब गर्म करते हैं तो क्या मिलता है हमें? तो इसमें ऑप्शन नंबर जो आपका डी है वो सही होगा, एन ओ टू और ओ टू, यानी कि नाइट्रोजन ऑक्साइड और ऑक्सीजन हमें प्राप्त होता है। तो लेड नाइट्रेट का सूत्र याद रखेंगे, पी बी एन ओ थ्री होता है।
फिर बारह नंबर क्वेश्चन है कि लाल तप्त आयरन पर, आयरन मतलब हो गया लोहा, लोहा पर जलवाष्प प्रवाहित करने पर, मतलब पानी प्रवाहित करने पर कौन सा यौगिक प्राप्त होता है? मतलब जब आ, आयरन है, लोहा है, तो लोहा पे अगर पानी आप डालेंगे तो जाहिर सी बात है कि पानी में ऑक्सीजन होता है, तो वो क्या करेगा कि ऑक्सीजन से अभिक्रिया करके ऑक्साइड बना देगा। तो वो इसमें ऑप्शन नंबर जो सी है वो सही होगा, ferrous oxide F E three O four. यहाँ पे ओ फोर के जगह अगर ओ टू भी होता तो भी सही होता है, थ्री सही नहीं होगा, ठीक है ना। वो ऑक्साइड मतलब बनाता है, यानी टू या फोर हो सकता है, तो एफ ई थ्री और ओ फोर जो इसका ऑप्शन होगा वो सही होगा। क्वेश्चन नंबर तेरह है silver chloride. Silver chloride, silver समझते हैं, चांदी को कहा जाता है। तो सिल्वर क्लोराइड का रंग क्या है? सिल्वर क्लोराइड का सूत्र भी हमने लिख दिया है ए जी सी एल। ए जी मतलब होता है सिल्वर और सी एल मतलब होता है क्लोरीन और क्लोरीन से बनता है क्लोराइड। तो इसका रंग क्या होता है? तो इसका रंग होता है सी नंबर ऑप्शन हरा। क्या होता है जी? हरा रंग का होता है सिल्वर क्लोराइड। तो ऑप्शन में देख सकते हैं ना, श्वेत है, पीला है, हरा है, काला है, तो आप हरा वाला टिक करेंगे। फिर क्वेश्चन नंबर चौदह है कि फेरस सल्फेट, फेरस सल्फेट मतलब F E S O four यानी कि लोहा वाला। तो फेरस सल्फेट क्रिस्टल मतलब होता है ठोस, का रंग कैसा होता है? पहला ऑप्शन है श्वेत यानी उजला, दूसरा ऑप्शन है हरा, तीसरा है लाल, चौथा है भूरा। तो इसको भी याद कर लेंगे, इसका भी रंग हरा ही होता है, तो इसमें भी बी नंबर ऑप्शन, ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। हरा रंग का कलर होता है फेरस सल्फेट का, इसको भी याद कर लेंगे आप लोग। फिर है पंद्रह नंबर क्वेश्चन, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, सूत्र लिख दिए हैं एन ओ टू। तो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड के धुएँ का रंग कैसा होता है? मतलब ये गैस है तो इसका जो धुआँ होता है उसका रंग कैसा होता है? तो वो होता है आपका भूरा रंग का होता है। तो इसमें ऑप्शन नंबर जो ए है वो सही होगा, लाल हरा पीला नहीं होके इसका रंग जो होगा वो भूरा होगा। अब हमारा क्वेश्चन नंबर सोलह है कि श्वसन किस प्रकार की रासायनिक अभिक्रिया है। तो आप लोग देखिए, थ्योरी में पढ़ा चुके हैं कि श्वसन और जो आपका अभिक्रिया है वो किस प्रकार का, वहाँ पे क्वेश्चन बना के भी वहाँ पे समझाए थे, क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो श्वसन किस प्रकार की रासायनिक अभिक्रिया है? पहला है उपचयन, दूसरा है संयोजन अभिक्रिया, तीसरा है ऊष्माक्षेपी, चौथा है ऊष्माशोषी। तो उपचयन इसमें ऑक्सीजन का तो संयोग हो नहीं रहा है तो ये तो होगा नहीं। संयोजन यहाँ पे मतलब दो या दो से अधिक तत्व या यौगिक तो मिल नहीं रहे हैं तो ये भी नहीं होगा। अब रह गया सी और डी, ऊष्माक्षेपी और ऊष्माशोषी। तो श्वसन में क्या होता है, ऊष्मा निकलता है, क्योंकि सांस लेना और सांस छोड़ना क्या कहलाता है, श्वसन कहलाता है। तो जब हम सांस छोड़ते हैं तो गर्मी निकलता है, देख लीजिए छोड़ करके, और लेते हैं तो, तो ये जो है वो होगा सी नंबर ऑप्शन सही होगा, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया होता है। श्वसन हमेशा ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया ही होता है, क्योंकि थ्योरी मैंने एक क्वेश्चन दिया था कि श्वसन ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है कैसे, इस टाइप का प्रश्न था उसमें। अब आइए क्वेश्चन नंबर सत्रह, निम्नलिखित में से कौन सही है? तो पहला है N A two C O three five S two, दूसरा है N A two C O three ten S two O, C number option है N A two C O three seven S two O और डी नंबर ऑप्शन है N A two C O three two S two. तो इसमें जो ऑप्शन होगा बाबू वो बी नंबर ऑप्शन सही है, यही समीकरण सही है, बाकी सब गलत है। तो N A two C O three और टेन एस टू ओ, इसको आप लोग याद कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है कि समीकरण सी ए सी ओ थ्री यानी कैल्शियम कार्बोनेट, कोष्ठ में लिखा है एस, एस का अर्थ होता है सॉलिड, सॉलिड मतलब होता है ठोस, ठीक है ना, क्योंकि संगमरमर का जो पत्थर होता है उसका सूत्र होता है सी ए सी ओ थ्री और पत्थर ठोस ही होता है। तो ये जो रिएक्शन कर रहा है तो टूट रहा है सी ए ओ में, तो सी ए ओ सॉलिड है यानी कैल्शियम ऑक्साइड है, प्लस सी ओ टू, जी मतलब होता है गैस, जी मतलब गैस, इसको याद रखिएगा। एस लिखा होगा ना तो ठोस, जी लिखा होगा तो गैस, एल लिखा होगा यानी कि लिक्विड मतलब तो द्रव। तो कैल्शियम कार्बोनेट टूट रहा है दो भागों में, सी ए ओ और सी ओ टू में। तो किस प्रकार का समीकरण है ये? तो वियोजन, दूसरा है संयोजन, तीसरा है उभयगामी, तीस, चौथा है प्रतिस्थापन। तो जाहिर सी बात है कि जब भी कोई यौगिक बड़ा सा टूट कर दो या दो से अधिक भागों में बढ़ जाए तो इसको हम लोग वियोजन अभिक्रिया कहते हैं। पार्ट टू का दूसरा ही क्वेश्चन है ये, तो आप इसमें ऑप्शन नंबर ए टिक करेंगे, वियोजन अभिक्रिया। कौन अभिक्रिया? वियोजन अभिक्रिया। फिर 19 नंबर क्वेश्चन है कि रासायनिक अभिक्रियाओं को व्यक्त किया जाता है संकेतों के रूप में, दूसरा है अणुसूत्रों के रूप में, तीसरा है समीकरणों के द्वारा, चौथा है सरल सूत्रों के द्वारा। तो किसी भी अभिक्रिया को समीकरण के द्वारा ही व्यक्त किया जाता है। किसके द्वारा? समीकरण के द्वारा। तो इसमें सी नंबर ऑप्शन सही होगा, समीकरणों के द्वारा। ठीक है, तो इसको भी नोट कर सकते हैं आप लोग। चलिए क्वेश्चन नंबर 20 को समझते हैं। समीकरण के बाएँ एवं दाएँ दोनों ओर प्रत्येक प्रकार के परमाणुओं की संख्या समान हो तो यह समीकरण किस प्रकार का होता है? जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पार्ट वन में आप लोगों ने पढ़ा था कि समीकरण दो प्रकार के होते हैं, संतुलित रासायनिक समीकरण और असंतुलित रासायनिक समीकरण। तो यहाँ पे कह रहा है क्वेश्चन कि अगर दोनों ओर परमाणुओं की संख्या अगर समान हो, मतलब दोनों तरफ बराबर हो, तो वो क्या होता है? तो आपको तो पता ही है कि वो संतुलित रासायनिक समीकरण होता है। तो इसमें जो ऑप्शन नंबर बी है वो सही होगा। अगर दोनों ओर बराबर नहीं होता तो हम कहते कि वो असंतुलित होता है। क्या होता? असंतुलित हो जाता। तो चलिए इसका भी, उसको भी उतार लीजिए।
हाँ तो इस तरह देखा जा रहा है कि वीडियो काफ़ी इसी तरह ऑलरेडी आधा घंटा का हो चुका है बीसी क्वेश्चन में। तो बस आज के लिए इतना ही। अब एक इसके बाद अब देखिए इसको हम क्या करेंगे, टोटल तिहत्तर क्वेश्चन है तो इसको हम तीन पार्ट में बना देते हैं ताकि मतलब अच्छा लगेगा कि लंबा वीडियो देखने के बाद कितना लोगों का मन ही नहीं करता है पढ़ने का। तो अब इसके पार्ट टू में तुरंत हम अपलोड करते हैं उसको भी बना करके, तो उसमें क्वेश्चन नंबर 21 से लेकर 45 तक रहेगा और तीसरे पार्ट में 46 से लेकर तिहत्तर तक कंप्लीट करा दिया जाएगा और इस तरह आपका चैप्टर समाप्त हो जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।